नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताने वाला हूं दिवाली में जब हम साफ सफाई करते हैं तो ये साफ सफाई करते वक्त कुछ ऐसी गलतियां हो सकती है जो वास्तु दोष को उत्पन्न कर सकती है। वास्तु दोष मतलब क्या कि निगेटिव एनर्जी को वो उत्पन्न कर सकती है। और दिवाली में खास करके ये जो त्यौहार है ये दीपों का त्यौहार है, दियों का त्यौहार है, अलग-अलग प्रकार की रोशनाई हम घर के लिए करते हैं। तो क्या उसमें गलती हो सकती है और क्या हमें ध्यान रखना चाहिए, ये सभी हम देखेंगे। दोस्तों, आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पर ये एक मैंने जनरल एक घर का रेक्टेंगल जैसा एक निकाला है, आपका स्क्वायर भी हो सकता है एनी शेप में। सेंटर में खड़े रहकर आप एग्जैक्ट direction देख सकते हैं कि कहाँ पर एग्जैक्ट नॉर्थ है, कहाँ पर ईस्ट है। उस प्रकार से आप ये रेमेडीज़ फिर फॉलो कर सकते हैं। अगर ये रेमेडीज़ आपको अच्छे लगते हैं तो आपके दोस्तों के साथ में भी प्लीज़ ये वीडियो शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहली बात ये है, आपके घर का एंट्रेंस किधर भी हो, किसी भी दिशा में हो, जो एंट्रेंस है ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। ये आपका नॉर्थ में होगा, ईस्ट में होगा, साउथ में होगा या वेस्ट में, किसी भी दिशा में है। आपने अगर अगर गलत दिशा में है या गलत वास्तुपद में है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके लिए जो रेमेडीज़ है वो तो आप कर ही सकते हो। लेकिन ऐसे एंट्रेंस में आपको जो है साफ सफाई करते वक्त एक ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो भी आप होलिक सिंबल लगाओगे, जो भी दरवाजे के वहाँ पर कोई फ़ोटोज़ लगाओगे या आप वहाँ पर फ्लावर्स के ट्री वगैरह ऐसा कुछ रखते हो, तो ये सब चीज़ें जो है ये अच्छी तरीके से साफ़ सुथरी होनी चाहिए। क्योंकि क्या होता है, एंट्रेंस डोर पे बहुत बार हम उसको साफ़ नहीं करते हैं तो वहाँ पर जाले जमा होते हैं या डस्ट जमा होती है, तो इसको प्रॉपरली क्लीन करना है। क्योंकि घर अंदर से पूरा क्लीन करते हैं लेकिन जो एंट्रेंस है वहाँ पर हम प्रॉपरली क्लीनिंग नहीं कर सकते हैं, नहीं करते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, एंट्रेंस सबसे पहले क्लीन करना है। एंट्रेंस क्लीन करने के बाद में जो आप घर में आपके साफ सफाई करोगे तो इस साफ सफाई में जो भी कूड़ा कचरा नि-, निकलेगा या घर का जो भी गार्बेज निकलेगा तो उसके बारे में एक बात आपको ध्यान में रखनी है। या तो अगर वो ज़रूरी नहीं है तो वो चीज़ें आप घर से बाहर निकाल दीजिए। अगर आपको कभी लगने वाली है तो उसको कभी भी छत के ऊपर मत रखिए, छत के ऊपर रखना अलाउड नहीं है। खास करके नॉर्थ direction या फिर ईस्ट direction, इन दोनों direction में, या फिर जो पूरा नॉर्थ ईस्ट है यहाँ पर आपको गार्बेज कभी भी जमा नहीं करना है। जो भी कूड़ा कचरा निकलेगा या आपको बाद में लगने वाला सामान है तो वो इस जगह पे कभी भी जमा करके नहीं रखना है। वो आप जब जहाँ पर भी रखोगे तो वो प्लेस मेनली अगर एग्जैक्ट नॉर्थ वेस्ट है, जहाँ से वेस्ट नॉर्थ वेस्ट जहाँ से हम चीज़ें बाहर निकालते हैं यहाँ पर रख सकते हो। जो साउथ साउथ वेस्ट है यहाँ पर रख सकते हो, जो कि आपको बाहर निकालनी है। अगर आपको रखनी है वो चीज़ें जमा करनी है तो वेस्ट साउथ वेस्ट ये जो पोर्शन है यहाँ पर भी आप वो चीज़ें जमा कर सकते हैं, यहाँ पर भी ओके है, या फिर साउथ में भी आपके पास जगह है तो वहाँ पर भी रख सकते हैं। लेकिन नॉर्थ और ईस्ट में ऐसी चीज़ें आपको जमा करके नहीं रखना है। सेकेंड थिंग ये है कि जब भी दरवाजे के ऊपर यानी कि एंट्रेंस डोर हो या फिर किसी भी रूम का डोर हो, इस डोर के ऊपर अलग-अलग प्रकार के पिक्चर्स लोग लगाते हैं। बेसिकली बेडरूम का डोर होगा तो उसको कुछ सीन सीनरीज लगा देते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसे फोटोज़ लगाने से पहले वो किस vastu जोन में आ रहा है ये चेक करना भी बहुत ज़रूरी है। अभी दिवाली की तो हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले लक्ष्मी पूजन तो हम सभी को मालूम होता है। लक्ष्मी पूजन माँ लक्ष्मी जी का आगमन होता है, तो अमावस्या के पहले दिन या अमावस्या के दिन जो साफ सफाई है उस दिन करना अच्छा रहता है। अगर आपका बिजनेस है, आपका शॉप है, तो वो टाइम बहुत अच्छा है साफ सफाई के लिए। इसमें गलती, जैसा मैंने कहा कि पहली गलती जो कूड़ा कचरा निकलेगा वो, या फिर आपका कुछ सामान आपको स्टोर करना है तो वो नॉर्थ या ईस्ट में नहीं रखना है। सेकेंड जो है वो आपको ये ध्यान में रखना है कि जो आपके दरवाजे है, यानी कि जहाँ से एनर्जीज अंदर आते हैं, या फिर आपने जो रेमेडीज लगाए होंगे घर में, समझो आपने vastu यंत्र लगाया है, पिरामिड है, कुछ है, तो इनको आप निकाल के मत क्लीनिंग कीजिए, क्योंकि ये जहाँ पर है वहीं पे रहने दीजिए और वैसे ही उसको क्लीनिंग करना है। नहीं तो इसका जो एनर्जी ऑरा होता है ये रेमेडीज़ का, तो उसको निकालना नहीं चाहिए जहाँ पर इसको इंस्टॉल किया है, तो निकाले बिना ही उसका आपको क्लीनिंग करना पड़ेगा। नेक्स्ट थिंग ये है दोस्तों कि दिवाली में आप जब भी लक्ष्मी पूजन होता है तो जब भी लक्ष्मी पूजन होने के बाद में लक्ष्मी पूजन का जो पूरा सामान है, यानी कि उस पूजा में जो जो साहित्य यूज़ होता है, तो उस साहित्य कौन सा है वो पूजा, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और वीडियो के एंड में भी आप देख सकते हो, या ऊपर जो आई आइकॉन है वहाँ पर भी आप देख सकते हो, वो वीडियो है कि वो कौन सा कौन सा साहित्य है। तो वो साहित्य जैसा उसमें बताया है उसको आपकी तिजोरी में रखना है, उसको इधर उधर गिरने नहीं देना है।
खास करके जो लक्ष्मी पूजन का दिन है उस दिन आपको आपकी जो तिजोरी रहेगी उसको अच्छे तरीके से साफ़ करके, पहले ही अच्छे तरीके से साफ़ करके रखना है। उस दिन उसमें ये चीज़ें पूजा होने के बाद थोड़ी देर बाद आप उसमें ये सब चीज़ें रख सकते हैं। तो इस प्रकार की कुछ चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो। और भी कुछ चीज़ें हैं जो कि दिवाली के वक्त vastu में एज अ रेमेडी हम कर सकते हैं। दोस्तों ये तो मैंने सिर्फ क्लीनिंग के बारे में कुछ चीज़ें बताई है, दो तीन की कहाँ पर गार्बेज रखना है, नहीं रखना है, या कहाँ पर चीज़ें स्टोर करनी है। लेकिन जो क्लीन, जो बाकी vastu रेमेडीज़ है जिसको हम वास्त दिवाली के लिए कह सकते हैं, तो ऐसे रेमेडीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। अभी के लिए ये वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक बटन प्रेस कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।